शुरू करते हैं question number thirty four. Question number thirty four कह रहा है कि आपके पास एक प्रिज्म है और रे ऑफ लाइट किसी एंगल पे इंसिडेंट होती है। गिवन कंडीशन ये है, जो मिनिमम angle of deviation होता है, डेविएशन होता है एंगल, वो angle of prism के बराबर है और जो प्रिज्म का refractive index है वो 1.5 है और हमको angle of prism find करना है। तो हमको पता है कि जो refractive index, angle of prism और डेविएशन में जो रिलेशन होता है वो होता है mu equals to sine A plus delta by two upon sine A by two. Mu की वैल्यू हमको 1.5 गिवन है, हमको ए की वैल्यू निकालनी है तो डेल्टा की जगह हम ए ही लिख सकते हैं क्योंकि हमको गिवन है डेल्टा और ए बराबर है। तो यहाँ पे हो जाएगा टू ए बाई टू और टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो साइन ए बचेगा, डिनोमिनेटर एज इट इज़ रहेगा और एल एच एस में one point five as it is रहेगा। अब मैं यहाँ पे एक प्रॉपर्टी लगाता हूँ क्योंकि यहाँ पे नीचे साइन ए बाई टू आ रहा है तो मैं यहाँ पे एक प्रॉपर्टी लगाता हूँ sine two theta equals to two sine theta cos theta. अगर यहाँ पे टू थीटा एंगल होता है तो यहाँ पे उसका हाफ एंगल होता है यानी कि थीटा, और अगर यहाँ पे थीटा एंगल होगा, अगर यहाँ पे थीटा एंगल होगा साइन थीटा तो प्रॉपर्टी हो जाएगी टू साइन, यहाँ पे हाफ एंगल चलेगा, sine theta by two cos theta by two. तो यहाँ पे जितना भी एंगल होगा उसका हाफ इस प्रॉपर्टी में आएगा। तो अगर यहाँ पे साइन ए है तो यहाँ पे आएगा two sine A by two cos A by two, sine A by two sine A by two cancel हो जाएगा। तो हमारे पास बचेगा वन पॉइंट फाइव को हम थ्री बाई टू लिख रहे हैं, two cos A by two ये हमारे पास बचेगा। इसको हम सॉल्व करेंगे, टू को यहाँ से टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो cos A by two three by four के बराबर हो जाएगा। कॉस उस साइड चला जाएगा तो हो जाएगा cos inverse three by four, यहाँ पे ए बाई टू बच जाएगा, ये टू यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ए की वैल्यू आ जाएगी two cos inverse three by four.